हेलो फ्रेंड्स, Free Pal में आप सबका स्वागत है। आज हम आपके लेके आए हैं लहसुन की चटनी। लहसुन चटनी तो आपने कई बार देखी होगी, लेकिन आज मैं बिल्कुल नए स्टाइल से, नए अंदाज में आपके लिए लेके आई हूँ लहसुन की चटनी। तो आइए देखिए करें स्टार्ट लहसुन की चटनी। ये मैंने ढाई सौ ग्राम लाल मिर्च लिया है। आप सूखी भी ले सकते हो, उसको गर्म पानी में डाल के कर सकते हो। ये सरसों का ऑयल है और ये मैंने ढाई सौ ग्राम मिर्च का हाफ़ लिया है, वन ट्वेंटी ग्राम लहसुन, वन ट्वेंटी फाइव, और ये सॉल्ट है और ये अदरक का पीसेस है, और जीरा है, हींग है, और ये जो लहसुन है थोड़ी सी आठ दस मैंने कली लहसुन की रख ली थी, लास्ट में बताऊंगी क्यों रखी है। और ये लेमन, लेकिन मैं लेमन नहीं डालूंगी, लेमन की जगह मैं और कुछ डालूंगी। लोग सिरका भी डालते हैं, लेकिन ना लेमन ना सिरका, मैं और कुछ डालूंगी। तो स्टार्ट करें लहसुन की चटनी। ये हमने लाल मिर्च लिया है, इसको हम लोग है ना ऐसे ऐसे पीसेस कर लेंगे, जैसे मैंने किया ना वैसे। अब इसमें ना बीज है, बीज रखने पे क्या, ये बीज है, अब ये क्या बीज रखने से क्या होता है कि थोड़ी तीखापन आएगा। और अगर आपको बीज तीखापन नहीं चाहिए तो आप है ना इसके मिर्च के डंठल हटा दीजिए, अंदर से ना बीज भी हटा देना, इससे तीखापन नहीं रहेगा। मैं, मुझे तीखापन नहीं चाहिए तो मैं इसके ना बीज निकाल दूंगी और सब मिर्ची के बारी बारी पीस कर लूँगी। देखिए ऐसे पीसेस करा, जैसे मैं कर रही हूँ वैसे करना। देखो मैंने सारा कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, मिक्सी का जार लेंगे और उसमें सबसे पहले लहसुन लेंगे। पूरे लहसुन को ना मिक्सी में पीसेंगे और ना, और इसमें अदरक का, अदरक जो पीस लिया है वो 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 भी डाल, थोड़ा सा लहसुन लिया, अदरक लिया था, उसको भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। और हमें ना ध्यान रखना है, हमको बिल्कुल बारीक पेस्ट नहीं बनाना है इसका ना, हमको दरदरा होता है ना थोड़ा सा मोटा वाला, वो रखना है, है ना। अभी थोड़ा सा ज़्यादा मोटा है, हल्का सा और पीसना है मेरे को। तो इसका बिल्कुल माइन बिल्कुल है ना पेस्ट बना देंगे तो वो मज़ा नहीं आएगा लहसुन की चटनी में। देखिए आप एक बार मैं चेक करती हूँ, मुझे ना थोड़ा हल्का सा और जाएगा ये, बस। अब मुझे लगता है आ काफ़ी है, ये हो गया। I think खुल जा शिम सिम खुल गया देखो। हाँ बस इतना ही रखना है मुझे। अब इसको मैं खाली कर लूँगी। अब हम ना हरी मिर्च, ये लाल मिर्च लेंगे, हाफ लेंगे। अब हाफ के लिए इसलिए क्योंकि हाफ को हमको बिल्कुल बारीक पेस्ट बनाना है और हाफ का ना जैसे लहसुन रखा था ना मोटा, वैसा पीसना है हमको। तो इसको ना बारीक पेस्ट बना लेंगे पहले हम इसका। बन गया बारीक पेस्ट ये। अब ना अब इसको ना खाली कर लेंगे। अब बाकी बची लाल मिर्च का हम मोटी रखेंगे, जैसे लहसुन रखा था ना वैसे ही मोटी रखेंगे। ध्यान रखना कि मिर्ची जल्दी पीसती है, तो बस एक करके देखो फटाफट पीस गया ना, तो ये बारीक हो गया। अब हम ऑयल लेंगे कढ़ाई में, मैं इसमें लहसुन बचाया था ना आठ दस कली, उसको फ्राई कर लेंगे। और फ्राई क्यों की लास्ट में पता चल गया, आप मेरा एंड तक वीडियो देखिए पता चल जाएगा।
ये मैंने सरसों का ऑयल लिया है, कोई लोग घी भी लेते हैं, लेकिन मुझे सरसों का ऑयल पसंद है। तो मैंने सर्दी में अच्छा रहता है सरसों का ऑयल तो मैंने वो लिया है। गर्म इसमें सॉल्ट डाल देंगे, इससे क्या होगा कि सरसों के तेल की स्मेल नहीं आएगी। अब हम लोग जीरा डाल देंगे, उसके बाद में ना हम लोग ना हींग डालेंगे। हम्म, अब जो हमने ना कटा हुआ वो लहसुन था ना, लहसुन का पेस्ट, वो इसके अंदर डाल देंगे। बस जीरा पक गया है, लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अब इसको ना ऐसे मैं कह रही हूँ ना वैसे ही पकाना, जैसे मैं पका रही हूँ फायर से ऐसे ऐसे ही हाँ ऐसे ही कंटिन्यू हिलाना है। इससे क्या होगा कि लहसुन की ना स्मेल नहीं रहेगी उसके अंदर। जब लहसुन चटनी बनेगी ना तो अलग से स्मेल नहीं लगेगी और उसमें मिक्स हो जाएगा। अब इसके बाद में ये पक गया ना, अब इसमें हम ना जो मोटी वाली मिर्ची पीसी थी ना वो डाल देंगे इसके अंदर। हाँ हमने डाल दिया है। अब इसको भी है ना हम ऐसे ही मिक्स करेंगे इसको, जैसे लहसुन को क्या ना ताकि तो मिक्स हो जाए। आपने नोटिस किया है मैंने लोहे की कढ़ाई ली है, पता है क्यों? क्योंकि मैं ना मोस्टली लोहे की कढ़ाई में ही बनाती हूँ खाना। अब ये बारीक पेस्ट था ना वो भी मैंने लिया है। इसको मिक्स इसको मिक्स कर देंगे और इसको हिलाएँगे अच्छे से। देखिए जैसे मैं हिला रही हूँ ना वैसे। सबको ना थोड़ा थोड़ा करके एक एक दो दो मिनट के बाद डालना है। इसे दो मिनट पे, दो मिनट पहले ना अपने ना लहसुन डाल दिया, फिर मोटी वाली मिर्ची डाल दी, फिर एक मिनट पकाया, फिर एक ये भी डाल दिया, इसको एक मिनट अब ना हम लोग ना नमक डालेंगे। नमक एक चम्मच ही डालना है इसमें, टीस्पून, एक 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 टीस्पून डालनी है। फिर देखो सब मिक्स हो गई ना, पता ही नहीं चला लहसुन क्या है। अभी थोड़ा सा पकाएँगे। अब देखो ऐसी ऐसी रखना है। जब ये हो जाए तो लो फ्लेम कर देंगे, गैस फ्लेम करके, और हम लोगों को ना इसको ना ढक देंगे, दस मिनट के लिए पकाएँगे इसमें। अब जब ऑयल छोड़ने लग गया तो पता देखो ऑयल छोड़ने लग गया चारों तरफ, दस मिनट बाद देखा तो यानी कि पक गई है ये ना, ऑयल चारों तरफ आ गया पूरा, तो इसका मतलब पक गई है। अब देखो देखो ये पक गई भी है, देखो इस तरफ ना देखो जाले टाइप में नहीं आए, जाले टाइप में आ गए, बस सेम ऐसा बनाना है हमको। देखिए आप, अगर आपको लगता है गाढ़ी लगती है आपको तो थोड़ा जब ढकते हो ना, कवर करते हो तो उससे पहले थोड़ा सा पानी डाल दो, लेकिन मेरे को ऐसी चाहिए थी। अब देखो पक गई ना। अब मैं लेमन नहीं डाल रहे, लेमन की जगह हम क्या डालेंगे, दही। मैं दही डालूँगी इसके अंदर। अब हाँ आप लेमन भी डाल सकते हो, लेकिन मुझे दही पसंद है इसके अंदर, इससे क्या डाइजेस्ट अच्छा सा हो जाता है। लेमन भी डाल सकते हो, दही डाला मैंने। अब देखो मैं जैसे ही ला रही हूँ वैसे ही लाएंगे। अब देखो ऑयल चला गया ना, लेकिन अभी पक जाएगा ना दही, ऑयल अपना आप दे देगा ये। अब देखो पक गई है मेरी। अब देखो आप बन गई ना कितनी अभी जो मैंने क्यों लिया था, इसलिए लिया था मैंने ये, जैसे ऐसे इस डेकोरेट करने के लिए भी घर पे कोई आए हम ऐसे प्रेजेंटेशन कर सकते हैं, ऐसा सर्व। देखो कितनी यमी दिख रही ना। तो आप बना, आप भी बनाएं, जैसे मैंने बनाया वैसे वैसे ही बनाएं। और आपको पसंद आए तो आप मेरे नेक्स्ट वीडियो के लिए like, share, subscribe and comment ज़रूर कर देना।
वाइट दिख रहा है ना।
Thank you so much देखने के लिए।